जिसका डर था आखिर वही हुआ। सावधान। नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल में। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि कोरोना का जो नया वेरिएंट है ओमिक्रॉन, उन्होंने फिर भारत में दस्तक दे दी है। क्या अब Rajasthan में फिर से आपके स्कूल बंद होंगे, आपकी जो अर्धवार्षिक परीक्षाएं हैं वो करवाई जाएगी या नहीं करवाई जाएगी? तो आज के इस वीडियो में मैं आपको संपूर्ण जानकारी, सटीक जानकारी देने वाला हूं। तो वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। और वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से मेरी एक रिक्वेस्ट है, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लीजिए ताकि इस प्रकार का कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। 8400400400, जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सअप नंबर, क्योंकि अब आपका मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का सवाल हो, आपके हर क्वेश्चन, हर Doubt का मिलेगा तुरंत सॉल्यूशन, वो भी सीधा आपके व्हाट्सअप पर। बस अपने फ़ोन में डाउटनट का 8400400400 WhatsApp number save कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए। फिर जो भी आपका Doubt है उस सवाल की photo खींचिए और उसे crop कीजिए और 5 second में उस क्वेश्चन का Video Solution आपको मिल जाएगा। क्लास 6 से 12 IIT-JEE, NEET, CBSE board और सभी स्टेट बोर्ड के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए और 8400400400 पर अपना सवाल व्हाट्सएप कीजिए और अपने सभी Doubt को आउट कीजिए।
कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन ने फिर भारत में दस्तक दे दी है, तो क्या यहाँ पर Rajasthan में फिर से आपके स्कूल बंद होंगे, आपकी जो अर्धवार्षिक परीक्षाएं हैं वो करवाई जाएगी या नहीं करवाई जाएगी? तो इस पर बहुत ही बड़ी अपडेट है। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जयपुर में 2 स्कूली बच्चों समेत 8 संक्रमित, तो क्या फिर Rajasthan में आपके जो स्कूल है वो बंद किए जाएंगे? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे जो शिक्षा मंत्री हैं उन्होंने स्पष्ट कर दिया है। हमारे जो शिक्षा मंत्री हैं बीडी कल्ला, उन्होंने कहा है कि कोरोना को लेकर अभी स्कूल बंद करने का कोई विकल्प नहीं है। यानी इस बार कोरोना के जो हालात हैं उनको देखते हुए आपके जो स्कूल है वो बंद नहीं किए जाएंगे। आपको आपके जो विद्यालय हैं, जो स्कूल है वो सुचारू रूप से चालू रहेंगे। स्टूडेंट्स के मन में ये भी है कि इस बार हमारी जो अर्धवार्षिक परीक्षाएं हैं वो होगी या नहीं होगी। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि 9वीं से 12वीं तक के जो विद्यार्थी हैं उनकी अर्धवार्षिक परीक्षाएं हैं वो आपके 13 दिसंबर से शुरू होने वाली है, जैसा कि आप सभी बच्चे जानते हैं। और आपकी जो हाफ ईयरली एग्जाम है वो 13 दिसंबर से ही होगी। इसमें डेट में कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। जो समय है वो आपके 30 मिनट है वो कम किया गया है, लेकिन डेट है वो आपके 13 दिसंबर से ही होगी। यानी 13 दिसंबर से आपकी जो परीक्षाएं हैं वो शुरू होने वाली है। तो आपको हाफ ईयरली एग्जाम, अर्धवार्षिक परीक्षा पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना है और रेगुलर आपको स्टडी करनी है। अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए।